Hello everyone, welcome to Gyaan IQ। और आज हम करेंगे KVS PRT की जो टेस्ट सीरीज़ चलाई थी प्रतीक शिवालिक सर ने, उसका जो टेस्ट सीरीज़ सी है उसके पेडागोजी के क्वेश्चंस करेंगे। इससे पहले सेट ए और बी के जो पेडागोजी के 20-20 क्वेश्चंस थे वो मैं आपको फुल एक्सप्लेनेशन के साथ अपनी यूट्यूब चैनल पर डाल चुकी हूँ और आप वहाँ पर देख भी जा देख भी सकते हैं। जो KVS स्पेशल आपको जो प्लेलिस्ट मिलेगी उसमें मैंने वो डाले हुए हैं, ठीक है। उसमें कुछ कंप्यूटर के वीडियोज़ भी हैं। तो गाइज़ ये है सेट सी और इस सेट सी में जो है हम पेडागोजी के क्वेश्चंस को देखेंगे। ये 20 के 20 क्वेश्चन आप खुद भी अटेम्प्ट करेंगे। मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी लोगों ने शायद वो आंसर की भी देख रखी होगी इसकी, लेकिन अभी आप यहाँ पर आंसर की को मत देखना, यहाँ पर अपने आप ट्राई कीजिए कि आप कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हैं, क्योंकि ये आपका रियल टेस्ट है आपकी नॉलेज का, ठीक है। और जो फुल एक्सप्लेनेशन होगा तो वो तो मैं आपको साथ साथ देती ही जाऊँगी। तो चलिए बिना देरी के हम स्टार्ट करेंगे अपनी आज की सीरीज़। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा अर्ली थियोरिस्ट था, यानी कि शुरुआती सिद्धांतवादी था, जिसने डार्विन के सबसे अच्छे के अस्तित्व यानी कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वाली जो डार्विन की थ्योरी है उसके बेस पर जो है अपना मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण बताया था, ठीक है, कि भाई किस तरह से हमें देखना है। तो गाइज अगर आपने मेरी सीडीपी की सीरीज़ देखी है जो मैंने चला रखी है चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी में, अभी रिसेंटली मैंने उसमें फिलोसफीज ऑफ एजुकेशन आपको कराया था, उसमें एक फिलोसफी मैं आपको करा चुकी हूँ जिसमें था प्रैग्मेटिज्म यानी कि प्रयोजनवाद। उसका एग्जैक्ट मीनिंग मुझे अब पता चला है प्रयोजनवाद, वैसे उसमें व्यवहारवाद लिखा था, खैर वो गूगल ट्रांसलेट का जो भी था, लेकिन आई थिंक इसको हिंदी में प्रैग्मेटिज्म को कहते हैं प्रयोजनवाद। तो देखो प्रयोजनवादी जो थे, जितने भी प्रयोजनवादी थे उन सब ने ये माना था कि जो डार्विन की थ्योरी है वो बिल्कुल सटीक बैठती है कि भाई जो जितना ज़्यादा संघर्ष करके आगे निकलेगा वही अपने अस्तित्व को बचा कर रखेगा। तो ये प्रयोजनवादी भी मानते हैं। और मैंने आपको प्रयोजनवादी में जो है नाम बताए थे, उसमें मैंने आपको विलियम जेम्स का भी नाम बताया था। तो विलियम जेम्स यानी कि सेकेंड विलियम जेम्स जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। विलियम जेम्स के अकॉर्डिंग इसमें जॉन डीवी का भी मैंने आपको नाम बताया था, वो सबसे फेमस थे, लेकिन मैंने अगर आपने उस फिलोसफी ऑफ एजुकेशन ध्यान से सुनी होगी तो मैंने विलियम जेम्स का भी उसमें नाम लिया है। तो गाइज ये विलियम जेम्स हैं जो प्रैग्मेटिज्म को मानते थे, यानी कि प्रयोजनवाद के पहले के वो थे, मतलब इस, इन्होंने प्रोपाउंड किया था इसको, लेकिन जो जॉन डीवी है उससे ज़्यादा मतलब फेमस हुआ था प्रयोजनवाद, मतलब मुख्य प्रवर्तक हम जॉन डीवी को कह सकते हैं, लेकिन उनसे पहले विलियम जेम्स ही कर चुके थे, ठीक है। तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको ये जानना कि प्रयोजनवादी थे कौन कौन, ठीक है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपका फिलोसफीज ऑफ एजुकेशन से आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a correct statement. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट नहीं है वो आपको बतानी है। देखो यहाँ पे दो टर्म्स हैं, एक है रिलायबिलिटी और एक है वैलिडिटी, ठीक है। जब हम स्टैंडर्डाइजेशन करते हैं ना टेस्टिंग्स का, जब हम टेस्ट लेते हैं किसी भी सब्जेक्ट का, एज ए टीचर हम जब भी टेस्ट लेते हैं तो क्या हम ऐसे रैंडम उठा के दे देते हैं कि भाई चलो पाँच क्वेश्चन लिखने हैं आपको फटाफट दो टेस्ट। लेकिन जब आप एक्चुअल में टेस्ट लेते हैं एक प्रॉपर सेट क्राइटेरिया के साथ, ब्लू प्रिंट बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं टेस्टिंग में, तो उसमें हम दो चीज़ों को चेक करते हैं, एक तो वैलिडिटी और एक होती है रिलायबिलिटी। जब ये बोर्ड के पेपर बनते हैं, जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, बोर्ड के एग्ज़ाम आपने देखे होंगे, मतलब स्कूल के बच्चों की बात कर रही हूँ, प्री बोर्ड एग्जामिनेशन होंगे, तो इन इन सभी टेस्ट में जो है रिलायबिलिटी और वैलिडिटी चेक की जाती है, बिना इसके ये लोग नहीं करते हैं टेस्टिंग, ठीक है। अब देखो रिलायबिलिटी क्या होती है। पहला प्रोसेस ही रिलायबिलिटी का होता है कि रिलायबिलिटी का मतलब है कि आप जिस तरह के टेस्ट ले रहे हैं, क्या वो बच्चों के साथ कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। ऐसा तो नहीं हो रहा है कि आपने साइंस का आ, मतलब साइंस का नहीं, मतलब एक ही सब्जेक्ट का मान लीजिए आपने दो यूटी लिए हैं, यूनिट वन, यूनिट टेस्ट वन लिया, यूनिट टेस्ट टू लिया, ठीक है। सपोज आपने दो यूटी लिए, लेकिन आपने पहला यूटी तो इतना ऐसा बना दिया कि भाई बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं सभी के, दूसरा ऐसा बनाया कि उसमें पास ही नहीं हो पा रहे हैं, दो ही बच्चे पास हो पा रहे हैं। That means कि that test is not reliable, वो मतलब विश्वसनीय नहीं कह सकते हम उसको, क्योंकि एक में इतना पीक ऊपर जा रहा है ग्राफ और एक में बिल्कुल डाउन हो जा रहा है। That means कि आपके टेस्टिंग में कहीं ना कहीं गड़बड़ है। आप टेस्ट जो है कभी एकदम से आपने हाई लेवल पे पहुंचा दिया, एकदम से आपने लो लेवल पे कर दिया, तो इतना भी वो नहीं होना चाहिए वेरिएशन, मतलब आपकी कंसिस्टेंसी मेंटेन होनी चाहिए कि जो स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड है वो कंसिस्टेंट रहे। ऐसा नहीं है कि भाई जो हाई अचीवर्स है वो एकदम से ड्रॉप पे आ गए, है ना, आपने टेस्ट इतना हार्ड बना दिया है, जो भी है। तो ये रिलायबिलिटी होती है कि मतलब आप जो है, मतलब जो भी टेस्ट है आपका, क्या वो कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है आपको, मतलब जो रिजल्ट आपके फर्स्ट टेस्ट में थे उसके आसपास ही है कि एकदम से उसमें ग्राफ गिर गया है, ऊपर चला गया, ये वाली चीज़ होती है, ठीक है। जब हम रिलायबिलिटी पूरी कर लेते हैं उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है वैलिडिटी का। वैलिडिटी का मतलब होता है जो हम मेज़र करना चाह रहे थे, क्या हमने वही मेज़र करा है। मतलब हम चाह रहे थे कि बच्चे के इस नॉलेज में हम चेक करना चाह रहे थे, लेकिन हमने उसकी जगह कुछ और ही चेक कर लिया है, तो वो टेस्ट आपका वैलिड नहीं होगा, ठीक है। अगर आपको मतलब टेंथ क्लास के बच्चे में जो स्किल्स होनी चाहिए, आप वो स्किल्स अगर चेक करना चाहते हैं, आपने क्वेश्चन पेपर उसी हिसाब से बनाया, लेकिन अगर आप उन स्किल को छोड़ के कुछ और ही पूछ रहे हैं, या तो कम लेवल का पूछ रहे हैं, आप हाई लेवल का पूछ रहे हैं, है ना, मतलब आपने मेजर कुछ और करना था लेकिन आपने मेजर कुछ और कर लिया, तो इसका मतलब वो वैलिडिटी नहीं होगी। तो वैलिडिटी का मतलब होता है कि जो आप मेजर करना चाहते हैं आपका टेस्ट वही मेजर कर रहा है, उसको हम वैलिडिटी बोलते हैं। तो भाई रिलायबिलिटी के बाद ही हम वैलिडिटी पर जाते हैं। पहले हम रिलायबिलिटी चेक करते हैं कि हाँ भाई टेस्ट जो है कंसिस्टेंट रिजल्ट दे रहा है कि नहीं दे रहा है। अगर नहीं दे रहा है तो उसको हम वहीं पर रोक देंगे, है ना। नहीं दे रहा तो रिलायबल ही नहीं है तो उसको आगे कैसे बढ़ाना है, वैध उसको कर ही नहीं सकते जब जब तक कि हमने उसकी विश्वसनीयता जांच नहीं कर ली है, ठीक है। तो मतलब एक टेस्ट रिलायबल हो सकता है बिना वैलिडिटी के, मतलब पहले वैलिडिटी नहीं होती, मतलब पहले हम रिलायबिलिटी चेक करते हैं, तो हाँ ये हो सकता है कि अभी हमने वैलिडिटी चेक नहीं करी है लेकिन रिलायबिलिटी हमने चेक कर ली है, तो फर्स्ट is correct. उसके बाद सेकेंड ऑप्शन है कि a test can not be valid without being reliable, ठीक है। मतलब ये इसमें कह रहा है कि एक टेस्ट जो है वैलिड नहीं हो सकता जब तक कि आप रिलायबल ना हो, वो जब तक भी वो टेस्ट जो है रिलायबल ना हो। तो मैंने अभी आपको बताया कि पहले रिलायबिलिटी चेक होती है, उसके बाद वैलिडिटी चेक होती है, तो इसका मतलब ये भी करेक्ट ऑप्शन है। उसके बाद a test can be reliable and valid both, बिल्कुल दोनों भी हो सकते हैं। भाई आपने एक टेस्ट ले लिया, वो रिलायबल भी है और आपने उसके बाद उसमें देखा कि हाँ भाई वो हम जो मेजर करना चाह रहे थे बच्चे ने वही किया, हाँ भाई वो मेजर भी कर लिया हमने, ठीक है, तो भाई दोनों हो सकता है। लेकिन कई बार समटाइम्स ऐसा होता है कि आपके कुछ टेस्ट रिलायबल तो होते हैं लेकिन कई बार वैलिड नहीं होते हैं ना, कई बार चीज़ें हो जाती हैं ऐसी गड़बड़, तो ये हो सकता है। तो मतलब तीन ऑप्शन ठीक है। अब लास्ट कह रहा है कि ये test can be valid without being reliable, मतलब रिलायबल ही नहीं है, वो विश्वसनीय नहीं है, लेकिन आपने उसको वैध करार दे दिया, ऐसा आप कर नहीं सकते। पहले उसकी विश्वसनीयता आपको जांचनी पड़ेगी, जब आपको लग रहा है कि हाँ विश्वसनीय है, हम इस पर निर्भर कर सकते हैं, उसके बाद ही आप वैलिडिटी पर जाएंगे, ठीक है। यानी कि option number four is not correct, तो option number four is the correct option of question number fifty two. Next question है, after being bitten by a dog at a young age Prateek becomes fearful of all dogs. मतलब बहुत ही छोटी उम्र में प्रतीक को कुत्ते ने काट लिया था और मतलब वो सभी कुत्तों से डरने लग गया है। जब मतलब अब जब प्रतीक कुत्ते को देखता है तो उसका दिल ज़ोरों से धड़कता है और वह भागने की तरह महसूस करता है कि भाई ये भाग जाना चाहिए, ठीक है। Prateek has developed dash through dash conditioning, मतलब प्रतीक ने किस तरह का अनुबंधन के माध्यम से क्या विकसित कर लिया है, ठीक है, ये हमें बताना है। तो देखो कंडीशनिंग आप सभी को पता है कि दो तरह की होती है, ऑपरेंट कंडीशनिंग होती है एंड आपकी होती है क्लास, मतलब क्लासिकल कंडीशनिंग, ठीक है। क्लासिकल कंडीशनिंग जो होती है वो ज़्यादा कंट्रोल्ड वे में होती है, उसमें बेसिकली आपके जो स्टिमुलस होते हैं वो कहीं ना कहीं आपको रिस्प, आपको स्टिमुलस जिसको हम उद्दीपक बोलते हैं ना हिंदी में, तो उद्दीपक जो है आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कंट्रोल करते हैं। लेकिन जो ऑपरेंट कंडीशनिंग होती है उसमें कहीं ना कहीं लर्नर जो होता है, जो सीख रहा होता है, वो थोड़ा एक्टिव हो जाता है। लेकिन क्लासिकल में क्या होता है, वो थोड़ा पैसिव ही रहता है, उसका इतना कंट्रोल नहीं हो पाता चीज़ों पर, जबकि ऑपरेंट कंडीशनिंग में लर्नर का थोड़ा कंट्रोल हो पाता है, ओके। और उसमें थोड़ा रीइंफोर्समेंट और पनिश, मतलब रीइंफोर्समेंट नेगेटिव और पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट भी आ जाता है, तो वहाँ कहीं ना कहीं वो अपनी समझ से थोड़ा बहुत काम करने लगता है। लेकिन क्लासिकल में जो लर्नर होता है वो बिल्कुल पैसिव होता है, उस पर जोर ही नहीं, मतलब स्टिमुलस से इतना ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है कि मतलब उसका खुद का इतना जोर नहीं पड़ता है, ठीक है। तो अब देखो इसमें हुआ क्या है, अब यहाँ पे क्या हुआ है कि प्रतीक, अब यहाँ पर ऑपरेंट और क्लासिकल कंडीशनिंग तो आपको हर एग्जाम्पल में नज़र आ रहे होंगे, हर ऑप्शन में नज़र आ रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है, पहले हमें ये देखना है कि ये हैबिचुएशन है या फोबिया है, मतलब ये डर है किसी चीज़ का या फिर सक्रिय आदि हुआ है, वो मतलब हैबिट हो गई है फॉर्मेशन। देखो हैबिट कैसे होती है, जब वो चीज़ लगातार आपके साथ होती है। सपोज़ मतलब आपको एक साउंड लगातार आए जा रही है, आए जा रही है, आए जा रही है, आप उससे पहले बहुत डिस्टर्ब होते हैं, लेकिन उसके बाद आप सोचते हैं कि नहीं चलो, अब उसके बाद क्या होता है ना कि आप उतना ज़्यादा हैबिट हैबिचुएशन हो जाती है आपकी कि फिर आप उसके आदी हो जाते हैं और आपको लगता है कि अब कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन यहाँ पर ये केस नहीं हुई है, यहाँ पर हैबिचुएशन तो हुआ ही नहीं है भाई, बार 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 थोड़ी ना हो रहा है, उसको एक बार हुआ, ठीक है। मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं कि this is a classical कंडीशनिंग का एग्जाम्पल है ये, ठीक है। This is an example of classical conditioning. तो यहाँ पर हुआ क्या है कि भाई उसको कुत्ते ने काट लिया, ठीक है, वो डॉग उसके लिए एक स्टिमुलस बन गया, उसका काटना जो है, अब वो उस चीज़ से डरने लग गया। अब रीइंफोर्समेंट का इन चीज़ों का उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, जैसे ही डॉग उसके सामने आएगा तो वो डरेगा, ठीक है, क्लासिकल कंडीशनिंग हो गई है यहाँ पर। तो यहाँ पर पहली चीज़ हुई है कि एक फोबिया है, डर पैदा हो गया उसके अंदर, और किसके थ्रू हुआ है, क्लासिकल कंडीशनिंग के कारण हुआ है। तो यानी कि option number four is the correct option, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर जो है यहाँ पर वो बिल्कुल इसका सटीक एग्जाम्पल होगा, ठीक है, यानी कि फोबिया क्रिएट हो गया because of classical conditioning. Next question is very easy, which of the following is not a stage in Kohlberg's theory of moral development. इनमें से कौन सी जो है वो स्टेज नहीं है कोरल, कोलबर्ग की मॉरल डेवलपमेंट की, यानी कि उनके नैतिक विकास की। तो देखो सेंसरी मोटर जो स्टेज है वो आपको देखते नजर आ रही होगी, ये पियाजे के अकॉर्डिंग है, ठीक है। सेंसरी मोटर जो है पियाजे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट की जो थ्योरी है उसकी स्टेज है। अदरवाइज जो pre conventional, conventional, post conventional जो है, ये तीनों जो है मेन स्टेजेस हैं कोलबर्ग की थ्योरी की, और इनकी दो दो सब स्टेजेस और होती हैं, तो टोटल हम सिक्स स्टेजेस कह सकते हैं कोलबर्ग की थ्योरी में है नैतिक विकास की। Next question is also very easy, which of the following statement is not correct. इनमें से कौन सा कथन जो है सही नहीं है। Children are active and motivated learner, बिल्कुल एक्टिव होते हैं। Children construct knowledge from their own experiences, वो अपने अनुभवों से जो है ज्ञान का सृजन करते हैं, उसकी संरचना करते हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है। Interaction with one's physical and social environment is not a necessary conditioner for cognitive development, यानी कि संज्ञानात्मक विकास के लिए भाई अपने फिजिकल यानी कि अपने जो आसपास का एनवायरनमेंट है, सामाजिक और शारीरिक एनवायरनमेंट है, उससे हमें इंटरेक्शन करने की ज़रूरत नहीं होती, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। मतलब ऑब्वियसली अगर आप अपने सोशल और फिजिकल एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट करेंगे तो आपकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट बहुत इन्हेंस होती है, वो बहुत बढ़ती है, ठीक है। और चौथा ऑप्शन है कि cognitive development can proceed only after certain genetically controlled changes occur. तो ये बात पियाजे ने बोली थी, है ना, बायोलॉजिकल मैच्योरिटी की बात करते थे पियाजे कि भाई जब तक आप बायोलॉजिकली मैच्योर नहीं हो जाते हैं, जब तक आप इस पर्टिकुलर एज पे नहीं पहुंच, पहुंच सकते, तब तक आप उस, उस एज के जितने भी काम होते हैं वो आप नहीं कर पाते हैं। इसीलिए जो पियाजे की थ्योरी है वो स्टेज स्पेसिफिक है कि एक स्टेज के कुछ टास्क होते हैं वो उसी स्टेज पे कंप्लीट आप करेंगे, उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेज पर जाएंगे, ठीक है। मतलब पिछले स्टेज के जो पिछली उम्र के टास्क होते हैं वो आप कंप्लीट करेंगे, फिर आप अगली उम्र में जाएंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि दो साल का या तीन साल का बच्चा जो है छः साल की उम्र के बच्चों वाले काम कर देगा। तो ये पियाजे मानते थे। तो वो कहते थे कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो है इसी से होता है, पहले आप जेनेटिकली जो है वो पहले मैच्योर तो हो जाइए, यहाँ पर बेसिकली बायोलॉजिकल मैच्योरेशन की बात है, तो ये भी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following school of psychology has been most interested in explaining why the figure above is perceived as a cube. देखो अब हम सब जो भी हैं, आप लोग भी हैं जो इस पिक्चर को देख रहे हैं, हम सभी इसको देखते पहचान जाते हैं कि ये क्यूब जैसा बन गया है ना। एक क्यूब को क्या बोलेंगे, घन के रूप में बन गया है। जैसे क्यूब होता है ना, डाइस आप खेलते हो, जब लूडो खेलते हो तो डाइस होती है, उस तरह का बन गया है, ये हमें देखने से पता चल रहा है। लेकिन ये पिक्चर जो है कंप्लीट नहीं है, आप सभी को पता चल रहा होगा यहाँ पे गैप्स है पिक्चर में, कंप्लीट नहीं है, लेकिन हमें इसकी इमेज हमारे दिमाग में बन गई ऑलरेडी। तो ये धारणा कौन से स्कूल की थी, ठीक है, ये बतानी है। साइको एनालिसिस, बिहेवियरिज्म, गेस्टाल्ट और कॉग्निटिविज्म। देखो कॉग्निटिविज्म में आपका बेसिकली यहाँ पर आपका पियाजे आ जाता है, वाइगोत्स्की आ जाते हैं, ठीक है, और आपके यहाँ पर ब्रूनर आ जाते हैं, ठीक है। इन लोगों ने ऐसी कोई बात नहीं की थी, इस तरह की इमेजेस का कोई प्रिंसिपल इन्होंने नहीं दिया था। उसके बाद अगर हम साइको एनालिसिस की बात करें तो हमें फ्राइड की थ्योरी आ जाती है, ये भी बिल्कुल डिफरेंट पर्सपेक्टिव है। उसके बाद बिहेवियरिस्ट की बात करें तो उनके अकॉर्डिंग तो बच्चा बिल्कुल पैसिव है, वो तो सोच ही नहीं सकता है, उसकी तो कंडीशनिंग करनी पड़ेगी हमें, तब जाके उसको समझ में आएगा कि ये पिक्चर है किसकी। लेकिन बिहेवियरिस्ट वाला तो हम बिल्कुल पर्सपेक्टिव मान नहीं सकते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, गेस्टाल्ट। जो गेस्टाल्टवादी थे इनकी धारणा ये थी कि हम जब भी किसी पिक्चर को या चीज़ को देखते हैं ना तो हम पूरा एज ए होल देखते हैं, उसको आधा या अधूरा नहीं देखते। अब हम यहाँ पर सिर्फ इन डंडों को ऐसे नहीं देख रहे कि ये डंडा एक है, ये एक है, ये एक है, इन लाइंस पर हमारा ध्यान नहीं जाएगा, लेकिन हमारा ध्यान पूरी पिक्चर पर जाएगा, मतलब पूरी पिक्चर को एज ए होल देखेंगे, कंप्लीट व्यू में हमारी इमेज बनती है हमारे दिमाग में। ये गेस्टाल्टवादी मानते थे। और अगर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करूँ तो ये आपका जो गेस्टाल्ट के बहुत सारे प्रिंसिपल है, जैसे प्रिंसिपल ऑफ स्मॉलनेस है, प्रिंसिपल ऑफ सिमेट्री है, प्रिंसिपल ऑफ सराउंडनेस है, इसी तरह से ये है प्रिंसिपल ऑफ क्लोजर, ठीक है, इसका मतलब ये है क्लोजर है ये, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ क्लोजर है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये है कि कोई भी इमेज आपको थोड़ी सी अधूरी दिखती है लेकिन आप फिर भी उसको मतलब कंप्लीट कर सकते हैं अपने माइंड में ही, है ना। उसके बाद मतलब we tend to fill the gaps in, uh, मतलब stimulation and perceive the objects as a whole rather than the separate parts, ठीक है। मतलब ये है बेसिकली कहना कि मतलब हम सेपरेट पार्ट्स पे ध्यान नहीं देते अपना, बल्कि हम उस पिक्चर को जोड़ के ही अपने दिमाग में इमेजेस बनाते हैं। ये गेस्टाल्टवादी जो हैं ये ऐसा मानते थे, ठीक है। नेक्स्ट है the main agency of informal education is, ठीक है। देखो जो मोड्स ऑफ एजुकेशन है, मोड्स ऑफ एजुकेशन से क्वेश्चन लिया गया है। इसमें तीन मोड्स होते हैं, बेसिकली फॉर्मल होता है, एक नॉन फॉर्मल होता है, एक होता है इनफॉर्मल, ठीक है। फॉर्मल में आपके बिल्कुल आपके स्कूल्स आ गए, आपके इंस्टीट्यूशंस आ गए। नॉन फॉर्मल में आपके डिस्टेंस एजुकेशन आ गया, जहाँ पे बिल्कुल फॉर्मल तो नहीं होता है लेकिन एक फिर भी उनका एक सेट क्राइटेरिया होता है। जैसे आपके एक क्लब्स आ गए, स्पोर्ट्स क्लब आ गए, या फिर आप लोग कहीं म्यूज़िक सीखने के लिए जा रहे हैं, म्यूज़िक ग्रुप्स हो गए, ये ये सब आपका नॉन फॉर्मल में आता है। फिर लास्ट में हम बात करते हैं इनफॉर्मल की। इनफॉर्मल जिसमें आप बिल्कुल कैजुअली चीज़ें सीखते हैं ना, मतलब बिल्कुल कोई स्ट्रिक्ट प्रोविजंस नहीं होती, कोई ऐसा चार्ट नहीं होता साल के लिए कि ये चीज़ आपको सीखनी है, मतलब आप आ, मतलब मतलब कहूँगी कि इनवॉलेंट्रीली जो है आप सीखते चले जाते हैं चीज़ों को, है ना। आप मतलब को आपको ज़्यादा एफर्ट्स नहीं करने पड़ते हैं, लेकिन आप सीखते चले जाते हैं। तो देखो यहाँ पर जो है सारे ही इनफॉर्मल एजुकेशन के आपके एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे होम हो गया, सोसाइटी हो गया, रेडियो और टीवी हो गया और न्यूज़पेपर हो गया। तो यहाँ पे बताना है कि मेन एजेंसी कौन सी है। अब देखो क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे स्कूल से लेके सब कुछ हो गई, ये एक मिनी सोसाइटी का काम करते हैं। लेकिन चलो स्कूल तो हमारा फॉर्मल एजुकेशन में आ गया, लेकिन जब हम समाज में रहते हैं, मतलब सोसाइटी में जिस समाज में हम रहते हैं, ये घर भी उसी का पार्ट माना जाता है, न्यूज़पेपर, रेडियो, टीवी सब उसी का पार्ट माना जाता है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे मेन एजेंसी अगर हम देखें इनफॉर्मल एजुकेशन की तो वो होती है सोसाइटी। बेसिकली सोसाइटी में बहुत सारी चीज़ें कवर होती हैं जो सिर्फ घर में कवर नहीं हो सकती, जो सिर्फ रेडियो और टीवी पे कवर नहीं हो सकती, जो सिर्फ न्यूज़पेपर पे कवर नहीं हो सकती। इस सोसाइटी के सर्कल में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, हमारा रिलीजन आता है, हमारी कास्ट बेस, मतलब जो भी जितने भी सोशलाइजेशन प्रोसेस जो हमारा होता है ना, वो सारा बेसिकली सोसाइटी में ही होता है, बहुत ही गहन तरीके से होता है, ठीक है। फैमिली is also important, यहाँ पे होम की बात की गई है, लेकिन देखो होम भी जो है, अगर आप कब तक आप होम में रहेंगे, आप होम से ज़्यादा बाहर रहना सीखते हैं, दोस्तों के बीच रहते हैं, रिलेटिव्स के बीच भी रहते हैं, तो जो सोसाइटी का दायरा है वो होम से कहीं ज़्यादा है, ठीक है। तो इसीलिए जो है इसका आंसर सोसाइटी होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the constitutional directives education, मतलब कि जो संवैधानिक निर्देश है हमारे संविधान में, हमें शिक्षा के बारे में क्या कहा गया है कि सबको उपलब्ध होनी चाहिए, सभी को अभिगम्य होनी चाहिए, सबके लिए अनिवार्य होनी चाहिए, या फिर सभी होनी चाहिए। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है भाई, सारे प्रोविजंस हैं, सबको अवेलेबल होनी चाहिए, सबको एसेसिबल होनी चाहिए, सबको कंपलसरी होनी है। Compulsory R T education act, right to education act जो है उसने कंपलसरी कर ही दिया है छः से चौदह साल तक के बच्चों के लिए एजुकेशन, ठीक है। तो इसका आंसर होगा all of the above. Next बात करेंगे बैंडुरा के बारे में। बैंडुरा की सोशल कॉग्निटिव थ्योरी, जिसको इन्होंने पहले सोशल लर्निंग थ्योरी बोला था, मतलब लर्निंग पर्सपेक्टिव में जो काफ़ी बिहेवियरिस्ट से मिलता था, व्यवहारवादियों से मिलती थी इनकी थ्योरी, लेकिन बाद में इन्होंने खुद ही मॉडिफिकेशन कर दिया और उन्होंने अपनी थ्योरी का नाम बदल कर कर दिया सोशल कॉग्निटिव थ्योरी। क्योंकि देखो जो बैंडुरा के, बैंडुरा के अकॉर्डिंग जो बच्चा है वो पैसिव नहीं होता है, जबकि व्यवहारवादी ये मानते हैं कि बच्चा जो है वो पैसिव लर्नर है, आप जो भी उसको सिखाएंगे वो चुपचाप सीख लेगा, आप मतलब वो अपने आप से इतने एफर्ट्स नहीं करता है, वो अपने आप चीज़ें सीख लेता है। लेकिन बैंडुरा ने चेंज किया, उन्होंने ऑब्जर्वेशन लर्निंग की जो अपनी धारणा दी थी, बेसिकली मॉडलिंग के बारे में उन्होंने बात करी थी कि बच्चे जो हैं दूसरे अपने मॉडल्स को सीख सीख के उनका बिहेवियर कॉपी करते हैं, ठीक है। लेकिन बैंडुरा ने कहा कि वो एज it is copy नहीं करते हैं जैसा व्यवहारवादी कहते हैं। उन्होंने कहा था कि बच्चा जो है सोचता है, समझता है और उसके बाद देखता है कि मुझे कौन सा करना है, ठीक है। वो मतलब ये सोचता है कि हाँ भाई इससे मुझे फ़ायदा होगा, इससे मुझे नुकसान होगा, या ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें बच्चा सोचता है। तो बैंडुरा के अकॉर्डिंग जो बच्चा है वो एक्टिव होता है, पैसिव नहीं होता है, ठीक है। पहली चीज़ तो ये बता दी मैंने। अब इस क्वेश्चन में ये बताना है कि कौन से कंपोनेंट्स हैं जिनके बारे में बैंडुरा ने बात करी है, लेकिन एक के बारे में बात नहीं करी है, ठीक है। तो देखो भाई ऑब्जर्वेशन लर्निंग की सबसे पहले बात करेंगे, ये तो मेन है इनकी थ्योरी में, तो दिस इज ऑल्सो राइट. अब बात करते हैं सेल्फ एफिशिएंसी की, तो सेल्फ एफिशिएंसी की उन्होंने बात करी है, ठीक है। जो आत्म प्रभाविकरण होता है जो बच्चे का वो बहुत एक्टिव होता है। मैंने कहा ना अभी कि व्यवहारवादियों से अलग दृष्टिकोण था इनका। बच्चा अपनी एफिशिएंसी मतलब अपने आप को कितना जानता है, अपने बारे में बच्चे की सोच बहुत ही डेवलप्ड होती है और वो समझता है कि हम क्या कर सकते हैं और हमें क्या करना चाहिए। That comes under self efficiency. उसके बाद ये ऐसा क्यों कर पाता है? क्योंकि बच्चे का अपने ऊपर पर्सनल कंट्रोल होता है, निजी नियंत्रण होता है बच्चे का अपने ऊपर, और वो सीख भी लेता है धीरे धीरे, ठीक है। तो इन तीनों चीज़ों की बात करी है, लेकिन अनकॉन्शियस मोटिवेशंस की बात नहीं करी है, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। दो नंबर यानी कि अनकॉन्शियस मोटिवेशंस यानी कि अचेतन मंशा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है which of the following is a projective technique of personality measurement. देखो हमारा जो व्यक्तित्व होता है उसको मापने के ना बहुत सारे तरीके होते हैं, तो प्रोजेक्टिव टेक्निक भी एक तरीका है, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि कौन सी इनमें से प्रोजेक्टिव टेक्निक है। वैसे क्वेश्चन आसान है, आपको ऑप्शंस देख के ही नज़र आ जाएगा अगर आपने प्रोजेक्टिव टेक्निक्स पढ़ी हैं तो। देखो इसमें जो क्वेश्चन है हो गया, रेटिंग स्केल हो गया, फिर इंटरव्यू हो गया, ये एक तरह से आपकी असेसमेंट स्किल्स होती हैं जो टीचर्स यूज़ करते हैं बच्चों को, बच्चों को या फिर हमारे लिए भी यूज़ हो सकते हैं ना, टीचर ट्रेनिंग कैंपेनिंग में या फिर मतलब ऐसे इन सर्विस कोर्सेज वगैरह में भी। लेकिन हम बच्चों का असेसमेंट करने के लिए क्वेश्चन आवर्स का भी यूज़ करते हैं, रेटिंग स्केल्स का भी यूज़ करते हैं, इंटरव्यू का भी यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो थर्ड ऑप्शन है यानी कि रोशा शाही धब्बा जो है, ये आपका इंक बोल्ट टेस्ट जो प्लॉट टेस्ट जो होता है, ये बेसिकली पर्सनैलिटी टेस्ट होता है एक तरह से पर्सनैलिटी को मेजर करने के लिए, और ये प्रोजेक्टिव टेक्निक्स के अंदर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the one correct statement among the following. आपको इनमें से सबसे सही स्टेटमेंट बतानी है। तो देखते हैं, मनोविज्ञान के क्षेत्र में अनेक विवाद हैं, पूरे मनोवैज्ञानिक क्षेत्र के अधिकांश पहलुओं पर खुद के बीच सहमत है, मतलब सारे मनोवैज्ञानिक जो हैं सहमत हैं एक दूसरे से। मनोवैज्ञानिक गंभीर सोच में संलग्न नहीं है, मतलब कि वो क्रिटिकल थिंकिंग नहीं करते हैं। उसके बाद मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में, मनोविज्ञान के क्षेत्र में कुछ विवाद हैं, कुछ विवाद हैं, ठीक है, मतलब ये वाली चीज़ है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर टू और थ्री तो आप काट ही सकते हैं बिल्कुल आराम से, क्योंकि ये आपको लग ही नहीं रहे होंगे। अब बात आती है फर्स्ट में और फोर्थ में कि भाई कुछ विवाद है कि बहुत ज़्यादा विवाद है। देखो अब ये क्वेश्चन किस तरह का है, अब आपको पता है कि जितने भी थ्योरीज आते हैं उनके क्रिटिसिज्म होते ही होते हैं, ठीक है। जैसे वाइगोत्स्की का आप ले लीजिए, उनको भी बहुत क्रिटिसाइज़ किया जाता है, पियाजो को क्रिटिसाइज़ किया गया है, फिर कोल कोलबर्ग को क्रिटिसाइज़ किया गया है, बिहेवियरिस्ट को क्रिटिसाइज़ किया गया है। बेसिकली मनोविज्ञान में भी ऐसी ऐसी थ्योरीज हैं, कोई एक थ्योरीज आ जाती हैं फिर उनका क्रिटिक अपने आप डेवलप हो जाता है। मतलब आप जब कुछ काम लेकर आते हैं तो आपके एंटी पहले खड़े हो जाते हैं। ये एक ह्यूमन नेचर भी है, ये कहें तो ये विचारों का खेल भी है, क्योंकि देखो नए विचार आने ही आने। प्रैग्मेटिस्ट प्रयोजनवादी कहते हैं ना कि आप कुछ भी एटर्नल ट्रुथ नहीं है, आप जो अभी कर रहे हैं हो सकता है उससे और बेहतर कोई और लेकर आ जाए। तो मतलब ये ही हाल जो है हर चीज़ के साथ है, ये सिर्फ मनोविज्ञान की बात नहीं है, समाजशास्त्र की बात हो गई, पॉलिटिकल साइंस की बात हो गई या लिटरेचर की बात हो गई, हर जगह पर कॉन्ट्रोवर्सीज बहुत ज़्यादा होती हैं, ठीक है। तो यानी कि option number one is the correct option, ठीक है। ये कुछ नहीं है, बहुत ज़्यादा विवाद है, हर चीज़ में विवाद है I think, है ना। क्रिटिकल थिंकिंग इसी को बोलते हैं। जब आप आलोचनात्मक दृष्टिकोण रखते हैं तो आपको कमियाँ नज़र आएंगी, अगर आप सिर्फ पॉजिटिव लेकर चलेंगे तो आपको कोई कमी नज़र नहीं आएंगी। और मतलब ऐसी थ्योरीज में इन चीज़ों में कमियां निकालना ज़रूरी है ताकि नए विचार उत्पन्न हो सकें और हम नई चीज़ को समझ सकें, ठीक है। तो option number A is the correct option. Next question जो है वो है कैरल गिलिगन के बारे में। अभी हम क्रिटिसिज्म की बात कर ही रहे थे, तो जो कैरल गिलिगन है इन्होंने पियाजे को भी क्रिटिसाइज़ किया है और इन्होंने कोलबर्ग को भी क्रिटिसाइज़ किया है। देखिए जो मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी थी वो पहले पियाजे ने दी थी, उसके बाद जो कोलबर्ग थे वो एक तरह से पियाजे की थ्योरी को ही उन्होंने आगे एक्सटेंड करके अपनी अलग स्टेजेस दे दी, ठीक है। लेकिन जो कैरल गिलिगन थी इन्होंने बेसिकली ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया कोलबर्ग को। देखिए कोलबर्ग को क्रिटिसाइज़ इसलिए किया जाता है कि उनके जो मोस्टली सैम्पल्स थे वो मेल सैम्पल्स थे, उन्होंने जितनी भी स्टडी करी वो बेसिकली लड़कों पर ज़्यादा करी है ना, फीमेल्स को कम लिया और उसके बाद अपने आप से अजम्पशंस लगा के कुछ कुछ लिख दिया, तो क्रिटिसाइज इन्होंने किया है। खैर चलो देखते हैं कि इसमें है क्या। That women are more focused on the standard of dash whereas man are more focused on the standard of dash. देखो सिंपल कैरल गिलिगन ने ये कोलबर्ग का जो सिद्धांत था वो ये कहता है कि महिलाओं में इस चीज़ की बहुत ज़्यादा चीज़ पाई जाती है, इसीलिए वो न्याय जजमेंट जब करती हैं, मतलब इस तरह का मॉरल जजमेंट करती हैं तो इस चीज़ को ऊपर रखती हैं, मतलब मोरालिटी में इस चीज़ को ऊपर रखती है, वो आपको बताना है। जबकि आदमी जो होते हैं, ठीक है, उनका इस चीज़ पर ज़्यादा ध्यान होता है तो वो जस्टिस ज़्यादा अच्छे तरीके से करते हैं। मतलब कोलबर्ग ने बेसिकली मेल्स को, उनकी थ्योरी थोड़ी सी बाइस्ड थी, ये मैं भी मानती हूँ, क्योंकि उन्होंने ये सीरियसली ये बात बोली है उन्होंने कि मतलब क्योंकि विमेन का नेचर ही ऐसा होता है, मतलब इनबॉर्न नेचर है उनका कि वो लोग इस चीज़ में थोड़ी सी ढिलाई बरत देती हैं, है ना, ये बात है बेसिकली। तो देखो यहाँ पे हुआ क्या है, केयरिंग फॉर अदर्स और अवॉइडिंग पेन, अवॉइडिंग पेन की बात नहीं है यहाँ पर, केयरिंग फॉर अदर्स और जस्टिस सिर्फ दो चीज़ों की बात है, ठीक है। इन्हीं दो मुद्दों पर जो है कैरल गिलिगन ने उनको घेरा था। तो देखो अब यहाँ पर क्या है, जो विमेन होती हैं, विमेन में उन्होंने कहा था कि एक जो केयरिंग नेचर होता है ना विमेन का, वो उनको मॉरल जजमेंट लेने में इफेक्ट करता है, उनका ये कहना था, ठीक है। और जो मेल्स होते हैं, जबकि उनका जो ध्यान होता है वो ज़्यादा न्याय पर रहता है, ठीक है, मतलब जस्टिस पर ज़्यादा रहता है उनका ध्यान, इसीलिए वो लोग जो मॉरल जजमेंट होते हैं वो उस पर्सपेक्टिव से लेते हैं। तो ये कहा था कोलबर्ग ने और इसी चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया कैरल गिलिगन ने। उन्होंने कहा कि आप कैसे कह सकते हैं कि जो विमेन का ने, केयरिंग नेचर है वो उनके मॉरल जजमेंट के बीच में आता है। वो कहती हैं कि विमेन जो है उनका केयरिंग नेचर है क्योंकि सोसाइटी कुछ ऐसी है कि उस उनका सोशलाइजेशन भी इस तरीके से होता है कि उनको इस रोल में दिखाया जाता है। तो आप ये मत कहिए कि जो केयरिंग नेचर है विमेन का वो उनके मॉरल जजमेंट के बीच आता है, ठीक है, अगर मैं सिंपल भाषा में आपको सिखाऊँ तो। तो इन्होंने कहा था कि नहीं भाई, आदमी जो लोग जो होते हैं वो न्याय के उसमें ज़्यादा रहते हैं, वो बाहर ज़्यादा चीज़ें करते हैं, ठीक है, उन लोगों का बाहर उठना बैठना ज़्यादा होता है, उनको सारी चीज़ें पता होती हैं और बेसिकली जो न्याय की धारणाएँ होती हैं उन सबसे वो परिचित होते हैं, जबकि विमेन का ध्यान ज़्यादा केयरिंग वाली चीज़ों में होता है, बच्चे की देखभाल करना, हस्बैंड की देखभाल करना, सास ससुर की देखभाल करना, जो भी है। तो वो केयरिंग जो एथिक ऑफ केयर, बेसिकली उन्होंने वर्ड यूज़ किया था एथिक्स ऑफ केयर, ठीक है, तो वो एथिक्स उनके लिए ज़्यादा हावी हो जाते हैं बजाय कि न्याय के, ठीक है। तो ये बोला था। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विमेन में होता है केयरिंग फॉर अदर्स वाला चीज़ और मैन में होता है जस्टिस, मतलब प्रॉपर न्याय वाली चीज़, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Pavlov's dog salivates each time it it hears a bell. भाई उसका पैवलोव का जो डॉग है हमेशा सलाइवेट करता है जब भी वो बेल सुनता है, लेकिन अब कितना टाइम हो गया है कि जब भी सलाइवेशन करता है बेल के बाद उसको खाना नहीं मिल रहा है। तो देखो इसमें पैवलोव ने क्या कहा था, उन्होंने कुछ जनरल प्रोसेसेस बताए थे, जैसे एक्सटिंक्शन था, स्पॉन्टेनियस रिकवरी था, या फिर आ, कौन सा था, जनरलाइजेशन था, है ना, ऐसे कुछ प्रोसेसेस उन्होंने बताए थे। मतलब सारे मैं आपको डीप में नहीं जाऊंगी क्योंकि वीडियोस ऑलरेडी काफ़ी बड़ी हो रही है। तो देखो एक्सप्लेनेशन इसमें क्या था, यहाँ पे जो है उसको बैल की आवाज़ सुनते ही वो आया, उसने सलाइवा प्रोड्यूस करा मुंह से डॉग ने, लेकिन स्टिल जो है उसको खाना नहीं मिला। आप बार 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 वही चीज़ कर रहे हो, है ना, तो उसको कुछ दे ही नहीं रहे हो, तो लास्ट में क्या होगा, एक्सटिंक्शन हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। मतलब ये जो आप चाह रहे हो ना कि डॉग जो है सलाइवेट करे, वो वो भी बंद कर देगा, क्योंकि खाना तो आ ही नहीं रहा है। भाई आपने एक बार किया, दो बार किया, तीन बार किया, आपने चौथी बार किया, आप मतलब महीनों से ये करते जा रहे हैं, तो फिर वो चीज़ खत्म होती चली जाती है। वो सिर्फ डॉग के साथ ही नहीं, खैर ये थ्योरी जो है थोड़ी बहुत इसमें चीज़ें सच्चाई भी है ना, हमारे साथ भी कुछ ऐसा चीज़ें होती हैं कि हम किसी के लिए करते हैं करते हैं करते हैं, बदले में कुछ भी नहीं मिलता है। मतलब इवन एक्सपेक्टेशंस हम सबको होती हैं, लेकिन एक टाइम आता है जब आपकी एक्सपेक्टेशंस खत्म हो जाती हैं और फिर आपका जो नेचर होता है केयरिंग वाला वो भी एक तरह से ख़त्म हो जाता है उस इन पर्टिकुलर इंसान के लिए या फिर कुछ चीज़ों के लिए, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर क्या हो गया है, एक्सटिंक्शन हो गया है, डायरेक्ट विलो विलोपन हो जाता है, एक तरह से विलुप्तीकरण हो गया है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है whatever is experimentally verified is truth, ठीक है। तो मैं अगेन आपको कहूँगी एक बार मेरी वो थ्यो एक वीडियो देख लीजिए, वो फिलोसफी ऑफ एजुकेशन वाली जो थी, अगली मैं लेकर आऊँगी, है ना, उसमें ये फिलोसफीज़ को भी हम डिस्कस करेंगे, आइडियलिज्म को, रियलिज्म को, नेचुरलिज्म को, क्योंकि मैंने कहा था ये तीन और इंपॉर्टेंट है। देखो अब यहाँ पर क्या हुआ है, एक्सपेरिमेंटल, मैंने आपको इसका नाम भी बताया था दूसरा, किसका, प्रैग्मेटिज्म का, प्रयोजनवादियों का मैंने एक नाम बताया था आपको कि इसको हम एक्सपेरिमेंटलिस्ट भी बोलते हैं इनको हम, ठीक है, क्योंकि इनका ध्यान एक्सपेरिमेंट्स पर ज़्यादा था। मैंने इसमें आपको ये कहा था कि ये लोग चेंजेस को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, इनके अकॉर्डिंग कोई भी एटर्नल ट्रुथ नहीं है, कोई भी सच्चाई नहीं है। आज कुछ सच है, हो सकता है अगले टाइम जो है उसको झूठ प्रूव कर दिया जाए, तो जो भी चीज़ प्रूव होती चली जाएगी ना वो आपका सच बन जाता है। अगले ही पल जो है अगर उसमें हमने कुछ डिस्प्रूव कर दिया तो वो झूठ बन जाता है। मतलब ये खेल जो है चलता रहता है, प्रयोजनवादी ये मानते थे, ठीक है। ये मैंने आपको समझाया भी था उसमें, अगर आपने ध्यान से देखा हो, और मैंने कहा था कि प्रैग्मेटिज्म को हम एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंटलिज्म भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप अगर आपने वो वीडियो देखी है तो आप यहाँ से देख कर ही पहचान सकते हैं। मतलब एग्जैक्ट ये लाइन मैंने आपको नहीं बताई थी क्योंकि क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बनाने वाला आपको क्वेश्चन किसी तरह से भी घुमा सकता है उस क्वेश्चन में, लेकिन आपने अगर कंसेप्ट अच्छे से पढ़ा हुआ है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन देखते मुझे यही पता चल गया कि हम प्रैग्मेटिज्म ही होना चाहिए, क्योंकि एक्सपेरिमेंटल की बात आ गई ना। और दूसरी चीज़ मैंने आपको क्या कहा था कि उन्होंने कहा था कोई भी चीज़ ट्रुथ नहीं है। आज कोई आपने एक विचार दिया, सब लोगों ने उसको मान लिया, कुछ बातें आपने रखी और मान लिया, ठीक है कि ठीक है भाई ये चीज़ ट्रू है, लेकिन आपको नहीं पता कल को क्या विचार आ जाए। ऐसे इंडिया में सती प्रथा जो है बहुत चली, बहुत चलन था उसका, लेकिन राजा राम मोहन राय जैसे विचारक आए जिनकी वजह से वो सती प्रथा बैन हुई, बैन करवाई उन्होंने। तो मतलब पहले हम उस चीज़ को बहुत सच मानते थे, पवित्र मानते थे कि नहीं भाई सती होना is very good and all, लेकिन आज के टाइम में क्या आप इस चीज़ को सही मानेंगे? आपके लिए वो चीज़ सरासर गलत है। इसी तरह से बाल विवाह का कंसेप्ट ले लीजिए आप, पहले बहुत सही था, ठीक है, लेकिन आज हम उसको बिल्कुल भी सही नहीं मानते, बल्कि आज हम उसको क्राइम मानते हैं। तो मतलब ये चीज़ें जो है ना समय के साथ जो है ट्रुथ, ट्रुथ जो है बदलता चला जाता है। एक्सपेरिमेंट्स के साथ आप उसको चेंज करते चले जाते हैं। चेंजिंग वैल्यूज़ में ध्यान था किसका? प्रैग्मेटिज्म का, यानी कि जो प्रयोजनवादी थे वो चेंज पर बिलीव करते थे, ठीक है। मतलब आप ट्रुथ को जो है जो भी आप वेरीफाइड कर सकते हैं ना एक्सपेरिमेंटली, वो आपका सच बन जाता है। अगले पल अगर उसको आप एक्सपेरिमेंटली आप डिस्प्रूव कर देंगे तो वो झूठ बन जाता है। तो ये थे प्रैग्मेटिज्म यानी कि प्रयोजनवादी, और इसको हम एक्सपेरिमेंटलिस्ट, एक्सपेरिमेंटलिज्म भी बोलते हैं, ठीक है। वो वीडियो देख लेना फिलोसफी ऑफ एजुकेशन वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से, यानी कि कौन सी चीज़ इसमें सही है आपको ये बतानी है। बोथ आर नेचुरल प्रोसेस, दोनों ही प्राकृतिक प्रक्रियाएं हैं, ग्रोथ भी और डेवलपमेंट भी। Growth is natural while development is needs extra external intervention, मतलब बाहर से कुछ आपको करना पड़ता है तब जाके डेवलपमेंट होती है। या फिर ग्रोथ इज सेटिस्फैक्ट्री, ग्रोथ ठीक है, संतोषजनक है, लेकिन विकास तो अपने आप ही हो जाता है। उसके बाद है both the process go together without any external invention, दोनों एक साथ चलते हैं बिल्कुल और बिना किसी एक्सटर्नल इन्वेंशन के। तो भाई इसका आंसर क्या होगा, है ना। ये ग्रोथ एंड डेवलपमेंट अगर आपने पढ़ा हुआ है, खैर बहुत बेसिक टॉपिक है और ये क्वेश्चन जो है इतना मुश्किल है नहीं। अगर आपको लग रहा है मुश्किल तो अभी मैं क्लियर कर दूंगी कि क्यों आपको इतना मुश्किल लग रहा है क्वेश्चन। देखो भाई इसमें ये वाला तो मिटा ही दो, टू और थ्री तो आपको I think लग ही रहे होंगे गलत है। अब आपको कन्फ्यूजन थोड़ा सा हुआ होगा तो फर्स्ट और फोर्थ में हुआ होगा कि बोथ आर नेचुरल प्रोसेस, दोनों ही नेचुरल प्रोसेस है, या फिर both the process go together without any external intervention. देखो अब क्या होता है कि जो ये फोर्थ ऑप्शन है कह रहा है कि दोनों साथ साथ चलेंगे, बिल्कुल बिना बाह्य हस्तक्षेप के साथ साथ चलती रहती हैं दोनों प्रक्रियाएं। देखो साथ साथ नहीं चलती हैं, कई बार हो जाता है कि आपकी ग्रोथ हो जाती है बट डेवलपमेंट नहीं हो पाती है, है ना। मतलब आपका शरीर तो बड़ा हो गया है, आप मतलब आपका ब्रेन डेवलप कर गया है, लेकिन आपकी थोड़ी बहुत समझ जो है वो अच्छी नहीं हो पाती है, या फिर आपका फिजिकल एस्पेक्ट आपका हो गया है बट आपकी वैसी वाली डेवलपमेंट नहीं हो पाई है। आप मतलब हो गए अठारह साल के लेकिन आप कर रहे हैं बचकानी हरकतें, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ये एक साथ चलती है हम ये नहीं कह सकते हैं। कई बार इंसान ग्रो कर जाता है लेकिन उसकी डेवलपमेंट नहीं हो पाती है, ठीक है। तो मतलब development is a broader term और दोनों ही नेचुरल प्रोसेसेस हैं, हमें इनमें इंटरवेंशन करना ज़रूरत नहीं होता है। हाँ, अगर आप बाहर के वातावरण के साथ इंटरेक्ट करते हो तो इन चीज़ों पर इफेक्ट पड़ता है, लेकिन इंटरवेंशन नहीं करते हम लोग कि बाहर से कुछ डाल दें, कुछ दवाइयाँ खिलाएंगे तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होगी, ऐसा नहीं होता है। ये दोनों नेचुरल प्रोसेसेस होते हैं, तो बोथ आर नेचुरल प्रोसेसेस. तो option number A is the correct option.
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, as a social sub system the main role of education is. भाई सामाजिक उप प्रणाली के रूप में शिक्षा की मुख्य भूमिका क्या है? सामाजिक मूल्यों को उत्तरोत्तर पीढ़ियों में पहुंचाना, समाज में कमियों को दिखाना और सुधारना, समाज में आधुनिकीकरण की शुरुआत करना, या फिर व्यक्तियों को शांत जीवन के लिए सहायता करना। ठीक है, देखो अब एजुकेशन का मेन सिस्टम क्या होता है कि आप अपने जो जॉन डेवी कहते थे कि अगर एजुकेशन जो है आपको तैयार करती है आपके जीवन में आने वाले चेंजेस से आपको समायोजन करने में, और आपकी जो एजुकेशन जो है प्रोसेस ऑफ लाइफ है, मतलब एक प्रोसेस है जिसके थ्रू आपको लाइफ जीनी है, एजुकेशन वो एक पूरा प्रोसेस होता है। ठीक है, तो क्या होगा इसका मतलब, through pass the social values of success पर सिर्फ क्या ये काम होता है कि हम सामाजिक मूल्यों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाते रहें? सिर्फ ये काम नहीं होता है एजुकेशन सिस्टम का। ठीक है, मतलब फर्स्ट ऑप्शन नहीं होगा। उसके बाद to point out and correct, आप पहले कमियां दिखाएंगे फिर सुधार करेंगे, ऐसा भी नहीं होता है। उसके बाद है to introduce modernisation in the society, ये भी नहीं होगा। यहाँ पर होगा कि आप लोगों को मदद करेंगे वो पीसफुल शांतिपूर्ण जीवन जिता सके। देखो एजुकेशन में बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती है। एजुकेशन आपको साक्षर ही नहीं बनाती है, वो आपको जीवन जीने का तरीका बताती है। आपने क्या किताबें पढ़ा है ये अलग चीज़ है, लेकिन आप आपको एक्चुअल लाइफ में क्या अप्लाई कर रहे हैं। अगर आपने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ी हैं लेकिन बाहर आप आकर आप किसी को गाली दे रहे हैं, आप गुस्सा बहुत ज़्यादा कर रहे हैं ना, आप बिना वजह की चीज़ों पर झगड़ा करते हैं, ये अगर आप फिर भी पढ़े लिखे हैं लेकिन आप साक्षर हैं लेकिन आप ये हरकतें कर रहे हैं, तो आप एडुकेटेड नहीं कहलाएंगे। आप एडुकेटेड नहीं कहलाएंगे क्योंकि आप हरकतें ऐसी कर रहे हैं जो एक एडुकेटेड इंसान की हरकतें नहीं हैं। ठीक है, तो यानी कि हम कह सकते हैं कि एक इंसान को एक पीसफुल लाइफ जीने में एजुकेशन हेल्प करती है। ओके, तो option number four is the correct option. ये पहला, दूसरा, तीसरा जो है बिल्कुल भी सही नहीं जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट है ये गांधी जी की जो बेसिक एजुकेशन थी बेसिकली उस पर क्वेश्चन आ गया है। Out of the out of the following which is not related to Gandhian curriculum. ठीक है, गांधी जी का जो करिकुलम था, गांधी जी ने अपनी बेसिक एजुकेशन के बारे में बात की थी, है ना, और मतलब इसको आप I think आप सभी को पता ही होगा, लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। मतलब एक्टिविटी बेस्ड था, ठीक है, और वो यही था कि ऐसी एजुकेशन हो जो आपको आगे अपनी ज़िंदगी में आपको अब आजीविका कमाने में भी हेल्प करे। वोकेशनल एजुकेशन पर उनका बहुत ज़्यादा ध्यान था, ठीक है, चरखा चलाने को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते थे, अब साफ़ सफाई को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते थे। वो बेसिकली कर्म योग में इंटरेस्टेड थे। उन्होंने कहा था अगर आप शारीरिक श्रम के बिना कुछ कर रहे हैं ना, आप बिना शारीरिक श्रम के अगर आप खा रहे हैं तो आप बिल्कुल व्यर्थ कर रहे हैं, आप किसी और का खा रहे हैं। बेसिकली गांधी जी ये कहते थे। तो कहते थे बच्चों में भी हमें इन वैल्यूज़ को डालना होगा। अब ये वैल्यूज़ कैसे कैसे आ सकती हैं? एक्टिविटी बेस्ड थी, को रिलेटेड करिकुलम होना चाहिए, सह संबंधित होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर आप मैथ्स पढ़ रहे हैं तो आप मैथ्स को बिल्कुल अलग कर दें, आप सोशल साइंस को बिल्कुल अलग कर लें, दोनों का को आपको दिखाना है। फिर क्राफ्ट सेंटर तो बोला ही बोला था उन्होंने, है ना, कि वोकेशनल एजुकेशन की बात करते थे। अब कोर करिकुलम की बात नहीं करती है। देखो कोर करिकुलम क्या होता है, जिसमें बेसिकली आपका सब्जेक्ट सेंटर्ड होता है ना, मेन मेन सब्जेक्ट होते हैं, ये आपके कोर करिकुलम है, इनको आपने कर लिया तो बेसिकली आपका मेन करिकुलम कंप्लीट हो गया, ये कहता है कोर करिकुलम। इसमें साइंस, मैथ्स, स्ट्रीम्स अलग अलग चीज़ें होती हैं, है ना। आज के टाइम में वैसे देखा जाए तो कोर करिकुलम ही हो रहा है सिस्टम, मतलब ऑन पेपर्स तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन अगर हम रियलिटी में देखें तो कोर करिकुलम ही करते हैं हम, है ना। लेकिन ये गांधी जी के अकॉर्डिंग नहीं था बेसिक एजुकेशन में, ठीक है। Fourth option is the correct option. Next question है हमारा, in the conditioning theory of learning, यानी कि अधिगम के अनुकूलन के सिद्धांत में मतलब क्या चीज़ इनमें से फॉलो होती है, ठीक है, हमें ये बताना है। तो पहला है कि the subject should be in readiness to receive unnatural stimulus, मतलब जो भी सब्जेक्ट है जिसके आप पर ऊपर जो है आप प्रयोग कर रहे हैं उसको क्या करना चाहिए, उसको आ, मतलब that should be in readiness, मतलब रेडीनेस में होना चाहिए, मतलब उसको तैयार रहना चाहिए टू रिसीव अननेचुरल स्टिमुलस, यानी कि जो अप्रत प्राकृतिक उद्दीपन होते हैं, जैसे कि वो बेल थी ना पेवलो वाले केस में, जो बेल होती है वो अनकंडीशन सॉरी कंडीशनड होती है, that means कि that is unnatural, है ना, वो प्राकृतिक नहीं है, अप्राकृतिक रूप से आप उसके थ्रू सलाइवेशन करवाने की कोशिश कर रहे थे डॉग को, तो वो एक अननेचुरल हो गई चीज़, ठीक है। तो ये भी बात बात है कि भाई जो सब्जेक्ट है आपका, जो भी सब्जेक्ट है वो डॉग भी हो सकता है, इंसान भी हो सकता है, उसको एक रेडीनेस के स्टेट में रहना चाहिए। दूसरा है कि अननेचुरल स्टिमुलस जो होते हैं वो फॉलो करते हैं नेचुरल स्टिमुलस को, ठीक है। जैसे कि क्या हुआ, देखो नेचुरल स्टिमुलस वहाँ पे अगर मैं उसका एग्जांपल पर्टिकुलर लेके दिखाऊँ आपको, तो वहाँ पे जो फूड है वो एक तरह का नेचुरल स्टिमुलस हो गया, तो उसको देखते ही जो है एक रिस्पॉन्स आता है कि डॉग सलाइवेट करता है, लेकिन फिर उसके बाद उसको कंडीशनड कर दिया गया अननेचुरल स्टिमुलस के साथ, जो था आपका बेल वाला, ठीक है। तो क्या हुआ कि जो नेचुरल स्टिमुलस था, मतलब जो अननेचुरल स्टिमुलस है वो कहीं ना कहीं फॉलो करता है नेचुरल को। पहले आपने फूड दिखाया, डॉग सलाइवेट कर रहा था, लेकिन जैसे ही मतलब आपने फूड दिखाया उसके बाद आपने खाना नहीं रखा, फिर आपने बेल बजाई, उसके बाद आपने जो है खाना प्रेजेंट किया उसके सामने, तो जैसे ही बेल बजती है वो कंडीशनड हो गया उस चीज़ में कि भाई बेल बजते ही जो है आपको खाना मिलेगा, सलाइवेट करना स्टार्ट कर दिया। तो यानी कि पहले नेचुरल वे में चीज़ें होती हैं, उसके बाद आप अननेचुरल क्रिएट करते हो, है ना, स्टिमुलस को। तो यानी कि जो अननेचुरल है वो कहीं ना कहीं नेचुरल को फॉलो करता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट का ऑप्शन नंबर टू is right. और लास्ट है response to natural stimulus required to be reinforced, कि भाई जो नेचुरल स्टिमुलस होते हैं उनके प्रति जो रिस्पॉन्स है वो रीइंफोर्स करना चाहिए, ये नहीं होता है। देखो अगर फूड देख लिया डॉग ने या किसी भी एनिमल ने तो अपने आप ही वो सलाइवेट करता है। आप अपनी नॉर्मल ज़िंदगी में देखो, आपके जो पेट हैं, क्या आपको रीइंफोर्समेंट की ज़रूरत है उस फूड को देखते ही डॉग को सलाइवेट कराने के लिए? बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मतलब जैसे ही नेचुरल चीज़ उसको दिखाई दी, फूड दिखाई दिया डॉग को, उसको बिस्किट दिखाई दिया, उसको अपना खाना दिखाई दिया, वो ऑटोमेटिकली सलाइवेट करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। तो ये भी नहीं हो सकता इसका आंसर।
उसके बाद natural stimulus follow the unnatural, natural follow नहीं करता है अननेचुरल को, बल्कि अननेचुरल, मैंने बताया ना कि पहले आप फूड, जैसे आपने फूड प्रेजेंट किया जो है तो डॉग जो है सलाइवेट कर रहा है, लेकिन आपने पहले बेल बजा दी, अब उसके बाद आपने फूड प्रेजेंट किया, तब जाके जो है डॉग मतलब आदि हो गया बेल का भी कि भाई बेल जब बजेगी तब उसको सलाइवेट करना है, क्योंकि बेल बजने के बाद ही उसको खाना मिलेगा। लेकिन पहले फूड की जो सलाइवेशन प्रोसेस है वो नेचुरल है, उसके बाद ही ये बेल वाला सिस्टम आ सकता है ना। अब ऐसा तो है नहीं कि आप पहले बेल ही बजाते रहेंगे और डॉग जो है सलाइवेट करना स्टार्ट कर देगा, वो ऐसा थोड़ी करेगा। उसको पता है उसका जो नेचुरल रिस्पॉन्स है वो फूड की तरफ आता है, इसलिए आपने फूड से कनेक्ट किया उस बेल को, है ना। तो बेल ने फूड को फॉलो किया है, फूड ने बेल को फॉलो नहीं किया है सलाइवेट कराने के लिए। ओके, तो option number two is the right option. Unnatural stimulus जो है वो फॉलो द नेचुरल स्टिमुलस, ठीक है, ये होगा इसका आंसर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मैथमेटिक्स टीचर था, उसने कुछ प्रॉब्लम्स दी क्लासरूम में और आस मतलब बच्चों से पूछा कि students to work out some problems given in the book. तो भाई पहले उसने सॉल्यूशन कुछ एक आध क्वेश्चंस उनको करा दिए होंगे, ठीक है, डिस्कस करा दी होंगी कुछ प्रॉब्लम्स। अब जो भी एंड में एक्सरसाइजेज होती हैं मैथ्स की बुक में वो कराने के लिए बच्चों को दे दिया। तो बच्चे क्या कर रहे हैं, कौन सा लॉ फॉलो कर रहे हैं, कन्फिग्यूटी का लो, लो, फो, सॉरी लॉ जो है वो फॉलो कर रहे हैं, यानी कि निकटता का नियम। उसके बाद हम बात करें तो रीइंफोर्समेंट है या रेडीनेस है या फिर एक्सरसाइज है। तो देखिए सीधे सीधे इसका आंसर है एक्सरसाइज। यहाँ पर बच्चे जो है एक्सरसाइज को सोल्व करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और ये लॉ ऑफ एक्सरसाइज है। जो भी आपके लॉज दिए थे, आ, मतलब ये लर्निंग थ्योरी के लॉज हैं सारे, law of exercise, law of readiness, ये सब आपको पता होंगे, ठीक है, इनकी डिटेल्स में नहीं जाएंगे, लेकिन मतलब यहाँ पर सीधे सीधे अभ्यास का नियम जो है वो लागू होता है, ठीक है। ऑलरेडी वीडियो काफ़ी बड़ी हो चुकी है और लास्ट क्वेश्चन मुझे आपको समझाने में टाइम लगेगा। लास्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है सेवेंटी क्वेश्चन, जो मतलब बेसिकली आपको ऐसा लगेगा इसको देखने के बाद कि ये कहाँ से क्वेश्चन उठाकर दे दिया है ना। ये स्टैंडर्डाइजेशन टेस्टिंग जो वगैरह होती है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटिव कर्व जो होती है, आपने नॉर्मलाइजेशन का नाम सुना होगा ना, ये उसी से रिलेटेड है, ठीक है। वैसे ये क्वेश्चन मुझे नहीं लगता आप लोगों के एग्जाम में आएगा क्योंकि this is a higher level question कह सकते हैं, लेकिन आप सीख लीजिए कैसे कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखो इसका जो सिंपल सा एक फार्मूला होता है, यहाँ पर हमसे पूछा क्या गया है, एक 12 साल मतलब 10 साल का बच्चा है, यानी कि क्रोनोलॉजिकल एज उसके 10 इयर्स है, लेकिन उसकी मेंटल एज है वो 12 साल है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये यू दिया हुआ है, ये होता है मीन स्कोर, ये जो सिंबल है ना यू का, म्यू का बोलते हैं इसको सिंबल, ठीक है। ये 105 दिया हुआ है, स्टैंडर्ड डेविएशन आपको 15 दिया हुआ है, और मतलब नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व होती है, वो कर्व मैं आपको भी दिखाऊंगी, ठीक है। तो हमें ये कैलकुलेट करना है कि इस बच्चे ने जो 10 साल की उम्र वाले बच्चे हैं उन कितने परसेंटेज ऑफ बच्चों से कम स्कोर किया है, ये हमें पता करना है। तो पहले एक बार हम कर्व देख लेते हैं। देखो ये एक कर्व है जो standard deviation, Z score, T score, Z score वगैरह की है, ठीक है। चलो इतना डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन हमें यहाँ पर इस क्वेश्चन में निकालनी है जेड स्कोर, ठीक है। जी स्कोर कह सकते हैं इसको, मतलब जेड तो नहीं बोलते, हम बोलते थे मतलब जब पढ़ाते थे ए टू जेड, लेकिन इसको जी बोलते हैं बेसिकली। तो जी स्कोर हमें चेक करना है। तो जी स्कोर होता है एक्स माइनस में म्यू अपॉन में स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन आपको गिवन है, आपको म्यू गिवन है, that means जो मीन स्कोर है वो गिवन है। देखिए इस कर्व में जो मीन है हम उसको ज़ीरो मान लेते हैं, वैसे आपका दिया कितना हुआ है, 105 दिया हुआ है, ठीक है, और स्टैंडर्ड डेविएशन आपका 15 दिया हुआ है। और ये जो रो स्कोर, इसको बोलते हैं रो स्कोर, मतलब जो भी स्कोर आपने किसी टेस्ट में स्कोर किया है ये रो स्कोर होता है आपका, ठीक है। इसमें से अगर हम मीन स्कोर को घटाकर स्टैंडर्ड डेविएशन से डिवाइड कर देते हैं तो हमारा जी स्कोर आ जाता है। इस जी स्कोर से हमें ये पता चल जाएगा कि कितना स्टैंडर्ड डेविएशन है, प्लस वन है, प्लस टू है, प्लस थ्री है, या माइनस वन है, माइनस टू है, माइनस थ्री है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, पहले मैं आपको एक बार बता देती हूँ, ठीक है, ताकि आपको चीज़ें क्लियर हो जाएँ। तो पहला हमें पता है कि बच्चे की जो मेंटल एज है वो कितनी है, 12 साल है, उसकी क्रोनोलॉजिकल एज 10 साल है, तो हम उसका स्कोर ज्ञात कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो स्कोर उसका आ गया 120, यानी कि हमारे पास जो रो स्कोर है वो हमारा 120 आ गया, ठीक है, ये हम मानकर चलते हैं यहाँ पर। तो देखो आप फॉर्मूला अप्लाई करेंगे अपना सीधा सीधा, तो रो स्कोर में से हम कितना माइनस करेंगे, मीन स्कोर अपॉन में स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा 15 बाई में 15, यानी कि आपका ये 1 आ रहा है, ठीक है। 1 का मतलब है प्लस वन, ओके, क्योंकि हमारा जी स्कोर जो है वो प्लस वन आया है, इसके रिगार्डिंग जो स्टैंडर्ड डेविएशन होगी वो हमारी होगी प्लस वन एस डी। अब इसको परसेंटेज में कैसे कैलकुलेट करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से आप इस चीज़ को समझना। तो ये देखिए हमारा स्कोर जो था वो प्लस वन था, ठीक है, that means कि द चाइल्ड स्टैंड्स here, वो बच्चा यहाँ पर है। देखिए ये बेल कर्व होती है, ये किसी भी अगर डिस्ट्रीब्यूशन की आप कर्व देखेंगे तो बेल कर्व होती है, और हम मानकर चलते हैं कि ये वाला हिस्सा मोस्टली एवरेज बच्चों का होता है, जिसमें हम 68% हम इसको कह सकते हैं। इसके इधर वाला जो स्कोर होता है वहाँ पर जो वो बच्चे होते हैं जो एवरेज से कम होते हैं, और इधर वाले में होते हैं जो एवरेज से ज़्यादा होते हैं। तो हमारा जो बच्चा है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, तो भाई वो यहाँ पर स्टैंड कर रहा है, ठीक है, जिसकी मेंटल एज 12 है और वैसे क्रोनोलॉजिकल एज जो है वो 12 है, ठीक है, सॉरी 10 है। तो अब हमें पता है कि वो वन प्लस वन एस डी उसका हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन आ रहा है, अगर हम उसको जी स्कोर में मैच करें तो, है ना, जी स्कोर प्लस वन आ रहा था उसका, और वो 1 स्टैंडर्ड डेविएशन के इक्वल होता है। तो अब देखो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर बच्चा यहाँ पर है तो उसने इन बच्चों से तो ज़्यादा स्कोर किया है क्योंकि वो यहाँ पर है, लेकिन ये जो बच्चे हैं इनसे उसने कम स्कोर किया है। That means कि 14% प्लस 2%, तो 14 प्लस 2 हमारा कितना आ जाएगा, 16%। तो इसका मतलब है कि 16% बच्चों से उसने स्कोर जो है वो कम किया है। ओके, अब इस क्या अब ये क्वेश्चन समझने के लिए आपको पूरा normal distribution curve, standardisation testing वगैरह सब सीखना पड़ेगा, लेकिन चलो अभी मैंने आपको बता दिया है कि इसमें ये चीज़ थी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सरासर हमारा आंसर आ जाएगा 16%। ये देखो यहाँ पर option number 3 is the correct option, ठीक है, 16%। यही पूछा था ना कि भाई calculate the percentage of 10 year old children this child has scored less than, मतलब जिनसे उसने कम स्कोर किया है। तो मैंने आपको बता दिया था कि ये बेल कर्व है, तो बच्चा यहाँ पर प्लस वन पर आया था, इधर जो है 14 प्लस में 2% बच्चे और भी हैं जिन्होंने इससे बेटर स्कोर किया होगा, लेकिन काफ़ी लोगों से ये आगे निकल चुका है बच्चा, ठीक है, मतलब 16% लोगों से ये तो पीछे है, अगर आप मान कर चले तो 84% बच्चों से तो आगे ही है, है ना। तो मतलब option number C is the correct option, मतलब 16% बच्चों से पीछे है, वो पूछा था।
अगर ये पूछता कि कितने परसेंट बच्चों से ज़्यादा है तो हम कह सकते थे 84 परसेंट बच्चों से, ठीक है। तो गाइज़ ये थी आज की प्रतीक शिवालिक सर की आ, मतलब पेडागोजी सीरीज़ का सेट सी का जो पेडागोजी सीरीज़ थी उसकी पूरे बीस क्वेश्चन थे जो मैंने आपको समझा दिए, करा दिए हैं, ठीक है। अब आप इनको दिमाग में थोड़ा सा रख के चलिए, है ना। मतलब क्वेश्चन तो मैं कहूँगी कि मतलब on an average it was a moderate level, it was not so difficult, not so easy, है ना। मतलब मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन मैं कह सकती हूँ आपके लिए, अकॉर्डिंग टू यू, ठीक है। अब मैंने तो बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली हैं तो शायद थोड़ा सा ठीक भी होगा, है ना, लेकिन आप लोगों को कितना पढ़ना है वो आपको देखना है, आपको इससे थोड़ा ये जज करना है कि आप लोग कितना कर पा रहे हैं अच्छा। Okay, and all the best to all of you and thank you for watching Gyaan IQ.